Hi friends, welcome back to the channel. मैं हूं shweta singh और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। Happy new year to all of you. तो आज है फर्स्ट जनवरी और आज हम आप सबके साथ शेयर करने वाले हैं बहुत ही खास रेसिपी जो सबको बहुत ज़्यादा पसंद आती है। आज हम बनाने वाले हैं पनीर टिक्का, जो कि बहुत ही सिंपल है और बिल्कुल restaurant स्टाइल में। इस तरीके से अगर आप भी बनाएंगे पनीर टिक्का तो आपको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए आज की इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं।
पनीर टिक्का बनाने के लिए सबसे पहले हम बेसन को रोस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है दो से तीन चम्मच के लगभग है बेसन, जिसे मैं एक पैन में रोस्ट कर लूँगी। तो सबसे ज़रूरी है इसे रोस्ट करना, तभी आपका पनीर टिक्का बहुत ही अच्छा बनेगा और बिल्कुल restaurant के जैसा बनेगा। तो ये बेसन हमारा रोस्ट हो चुका है। तो अब हम बाकी तैयारी करना शुरू कर देते हैं। यहाँ पे मैंने एक बाउल लिया है। तो सबसे पहले मैं इसमें डालूँगी आधा कप के लगभग है दही, और दही डालने के बाद इसमें डालूँगी मैं वही दो से तीन चम्मच रोस्ट किया हुआ बेसन, और उसके बाद मैं इसमें डालूँगी हल्दी एक चौथाई चम्मच, और अब डालूँगी आधा चम्मच लाल लाल मिर्च का पाउडर, और यहाँ पे अब मैं डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच है गरम मसाला, और आधा चम्मच है चाट मसाला, और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। नमक अपने स्वाद के अनुसार डालेंगे, और आधे नींबू का रस मैंने निचोड़ लिया है वो मैं इसमें डाल दूँगी। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दो चम्मच के लगभग है सरसों का तेल, जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और इसमें मैंने चाट मसाला डाला है, आप चाहें तो इसमें जीरा पाउडर और काली मिर्च का पाउडर वगैरह डाल सकते हैं। मैं होममेड चाट मसाला इसमें डाली हूँ, मैं हमेशा यही डालती हूँ। तो इन सबको डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है अगर आप इस तरीके से बनाएंगे, बिल्कुल restaurant वाला फील आएगा इसे खाने पे। तो ये आप देख सकते हैं, ये इन सबको मैंने काफ़ी अच्छे से मिक्स कर दिया है और काफ़ी अच्छे से ये मिक्स हो चुका है। तो अब मैं इसमें डालूँगी पनीर। पनीर को मैंने पहले ही टुकड़ों में काट लिया था, तो अब मैं इसमें पनीर डाल दूँगी और पनीर डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं, ये मैं काफ़ी अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। तो अगर आपको चाट मसाला की रेसिपी चाहिए, होममेड चाट मसाला की, तो मैं बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में बहुत ही टेस्टी चाट मसाला बनाती हूँ। ऑलरेडी मेरे चैनल पे अपलोड है, तो आप लोग ज़रूर विज़िट करिएगा और मैं आई बटन में उसका लिंक दे दूँगी, डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगी। तो ये आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से मिक्स हो चुका था। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से प्याज और शिमला मिर्च को ऐसे काट लिया था, वो भी मैं इसमें डाल दूँगी। तो डालने के बाद काफ़ी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसके पहले मैंने अपने चैनल पे एक रेसिपी डाली थी तंदूरी पनीर टिक्का की, तो उसमें मैंने ये शिमला मिर्च और प्याज वगैरह नहीं डाला था, क्योंकि कुछ लोगों को पसंद आता है, कुछ लोग को नहीं आता। और वो रेसिपी भी बहुत अच्छी है, मेरे चैनल पे है, ज़रूर विज़िट करिएगा।
तो ये आप देख सकते हैं, इन सब चीज़ों को मैंने काफ़ी अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो अब हम इसे पाँच दस मिनट के लिए छोड़ देंगे, उसके बाद हम बना लेंगे। और यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि मेरे चैनल पे पनीर टिक्का की, चिकन टिक्का की भी रेसिपी है, तो ज़रूर विज़िट करिएगा। और उसमें मैंने पूरा वीडियो चटनी का भी शेयर किया है, तो ज़रूर आप सब विज़िट करिएगा, उसमें चटनी की भी पूरी फुल रेसिपी है। तो यहाँ पे मैंने टूथपिक ले लिया है, ये बड़ी वाली टूथपिक है, तो उसमें मैं बारी बारी से अभी इसको लगा लूँगी। तो सबसे पहले मैंने एक पनीर का टुकड़ा डाला है, उसके बाद एक प्याज डालूँगी, फिर वापस से एक पनीर का टुकड़ा डालूँगी और एक शिमला मिर्च लगाऊँगी। ऐसे ही करके हमें लगा लेना है। बिल्कुल ऐसा ही मिलता है restaurant में, तो हमें restaurant स्टाइल में बनाना है तो बिल्कुल वैसे ही। और ये आप देख सकते हैं, ये बहुत ही अच्छा लग रहा है इसका कलर, और बनने के बाद ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो बस इसी तरीके से सारे पनीर टिक्का को आपको बिल्कुल ऐसे ही लगा लेना है। और इसमें मैंने जो ऐड किया था सरसों का तेल, वो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अगर आप प, पनीर टिक्का बना रहे हैं, चिकन टिक्का बना रहे हैं या चिकन तंदूरी वगैरह बना रहे हैं, तो उसमें ज़रूर डालिएगा सरसों का तेल, जैसे मैंने इसमें डाला है, क्योंकि उससे जो उसका फ्लेवर आता है ना वो बहुत ही टेस्टी आता है, बिल्कुल restaurant के जैसा ही आता है। तो ये बहुत ही ख़ास ट्रिक है, इसे स्किप बिल्कुल भी मत करिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ऐसे ही मैंने सारे पनीर टिक्का को अच्छे से लगा लिया है इसमें टूथपिक में। तो ये बिल्कुल तैयार हो चुका है, ये आप देख सकते हैं। तो चलिए अब इसे फटाफट से हम बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक पैन रख दिया है और उसमें मैं ऑयल को ग्रीस करूँगी। आप चाहें तो ऑयल, घी, बटर कुछ भी लगा सकते हैं और नॉर्मल पैन में भी आप इसे बना सकते हैं। मैंने ये वाला पैन लिया है जो ग्रिल करने के लिए यूज़ करते हैं। तो ये पैन में मैंने अच्छे से ऑयल ग्रीस कर लिया है, पैन भी हमारा हीट हो चुका है। तो हम बारी बारी से ये जो पनीर टिक्का मैंने तैयार किया था वो इसमें रख देंगे। तो ये आप देख सकते हैं, इसे मैंने रख दिया है और इसे हाई टू मीडियम फ्लेम पे ऐसे ही लगातार उलट पलट के चेक करते रहेंगे। बस ये ध्यान रखना है कि ये जले नहीं। तो ये आप देख सकते हैं, थोड़ी देर बाद मैंने इसे पलट लिया है और आपको इसे छोड़ रख के बिल्कुल छोड़ना नहीं है, आपको ध्यान देना है कि ये जले नहीं। तो बस थोड़ी थोड़ी देर पे ना इसे पलट के चेक करते रहना है। और मैंने साइड इसकी चेंज की है तो ऊपर से थोड़ा सा ऑयल मैं इस पर और ग्रीस कर दूँगी। तो ये आप देख सकते हैं, इसका कलर बिल्कुल restaurant वाला ही लग रहा है ना। और बहुत ही सिंपल तरीका है, नॉर्मल पैन में भी आप इसे बना सकते हैं। तो अभी मैं इसकी साइड चेंज कर दी हूँ। तो ऐसे ही ना इसकी साइड चेंज करके चारों तरफ से इसे अच्छे से सेक लेना है। तो ये आप देख सकते हैं, ये मैंने इसको भी चेंज कर दिया है, थोड़ा थोड़ा इस पर भी ऑयल लगा देंगे। और बहुत ही सिंपल रेसिपी है, इस तरीके से आप घर पे बिल्कुल restaurant स्टाइल में पनीर टिक्का बना सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं, ये चारों तरफ से काफ़ी अच्छे से सिक के तैयार हो चुका है।
और ये देखिए, ये सब मैंने चेक कर लिया है। तो अब मैं इसे निकाल दूँगी एक प्लेट में और दूसरा वाला भी इस पर रख दूँगी। और सेम वैसे ही इसे भी हमें अच्छे से उलट पलट के सेक लेना है, हल्का हल्का ऑयल लगा के। तो बस ये आप देख सकते हैं, ये फटाफट बन के तैयार होता है। कभी भी किसी भी टाइम आप इसे बना के एंजॉय कर सकते हैं। और बहुत ही झटपट बनने वाली रेसिपी है और सबको बहुत पसंद आती है। बच्चों को भी पसंद आती है, बड़ों को भी पसंद आती है। और इसके साथ आप paneer tikka masala भी बना सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं, इसे मैंने एक प्लेट में रख दिया है, साथ में चटनी और प्याज नींबू के साथ में इसे आप सर्व करिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ये आप देख सकते हैं, बिल्कुल restaurant स्टाइल में पनीर टिक्का हमारा बन के तैयार है। तो उम्मीद है आज की ये वीडियो आप सबको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली में। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा, ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और मैं बहुत ही सिंपल सिंपल रेसिपी बनाती हूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care, thanks for watching.